नमस्कार दोस्तों, आज का जो डिस्कशन हम करेंगे Modafinil tablets के ऊपर, क्या इसके Uses होते हैं, क्या इसके Side effects हैं और क्या Precautions का हमें ध्यान रखना चाहिए, उसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। Modafinil tablets एक प्रकार के एक ऐसे सीएनएस स्टिमुलेंट होता है जिसे डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है फॉर वेकफुलनेस। मीन्स जब अनकंट्रोलेबल डिज़ायर होती है डे टाइम की स्लीपीनेस की, यानी उसको बहुत ही ज़्यादा डिज़ायर होती है सोने की, तो उस कंडीशन में एक तरह से ये डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। इवन आप देखेंगे कि ये सर्टेन कंडीशंस में इस्तेमाल किया जाने वाला एक मेडिकेशन है, जैसे कि नार्कोलेप्सी, जिसमें अनकंट्रोलेबल डे टाइम की डिज़ायर होती है उसको स्लीपीनेस की, तो उस कंडीशन में भी इसे दिया जा सकता है। या sleep apnoea, apnoea basically apnoea का मतलब होता है temporary arrest of breathing, means कुछ समय के लिए ब्रीदिंग एक तरह से रुक रही है या उसमें टेम्प्रेरी अरेस्ट आ रहा होता है, तो उसकी वजह से ये कंडीशन क्रिएट होती है। तो स्लीप एपनिया में अगर वो सोते वक्त उसको सांस लेने में ऐसी परेशानी हो रही होती है और पता नहीं चल पाता है, तो ये दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। इवन शिफ्ट वर्क डिसऑर्डर की कंडीशन में भी इसे दिया जा सकता है। तो ये बेसिकली डिफरेंट कंडीशन है जिसमें इसे प्रिस्क्राइब करते हैं डॉक्टर द्वारा। इवन आप देखेंगे कि इसके कुछ ब्रांड नेम्स होते हैं बाज़ार में जिसके नाम से अवेलेबल होती है, जैसे कि मोडा फ्रेश है, Modalert है, तो ये कुछ इसके ब्रांड नेम्स हैं और ये अलग-अलग लोकेशंस में अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग ब्रांड नेम्स हो सकते हैं, इसीलिए ये आपको देखने को मिल सकता है। इवन आप देखेंगे ये 100 मिलीग्राम और 200 मिलीग्राम्स में भी अवेलेबल हो सकती है, ये भी वेरी कर सकता है फ्रॉम प्लेस टू प्लेस। और इवन आप देखेंगे कि ये एक ऐसी मेडिकेशन है, आगे अगर हम जानें कि इसके क्या Uses होते हैं, Uses की अगर हम बात करें तो बेसिकली इसे नार्कोलेप्सी, जिसमें अनकंट्रोलेबल डिज़ायर होती है स्लीप की डे टाइम में, तो ये उस कंडीशन में दिया जा सकता है। या स्लीप एपनिया लाइक कंडीशन में, जो कि टेम्प्रेरी अरेस्ट ऑफ ब्रीदिंग होता है, एपनिया लाइक कंडीशन होती है मीन्स, तो उसको तब भी इसको प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। या इवन आप देखेंगे कि इसे शिफ्ट वर्क डिसऑर्डर में भी प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। तो अगर बेसिकली पेशेंट को टेंडेंसी होती है, अनकंट्रोलेबल डिज़ायर आ रही है उसको दिन के टाइम में सोने की, ऐसी दिक्कतें आ रही हैं, तब इस मेडिकेशन को प्रिस्क्राइब किया जाता है। और अगर आपने देखा होगा, ये एक तरह से मीडिया कवरेज में इसके बारे में भी सुना होगा, क्योंकि ये काफ़ी कॉमन मेडिकेशन अभी बीच में ये काफ़ी न्यूज़ में चला था, तो ये चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं। इवन अगर हम आगे जाने कि क्या इसके Side effects हो सकते हैं, Side effects बेसिकली ये वेरी करते हैं from patient to patient, but कुछ कॉमन Side effects जो ज़्यादातर देखने को मिलते हैं, जैसे नोजिया है, डायरिया है, हेडेक है, या इवन एडी एगिटेशन है। एगिटेशन मीन्स पेशेंट उत्तेजित हो जाता है, उस कंडीशन को एगिटेशन बोला जाता है। और ड्राई माउथ कंडीशन लाइक उसको महसूस हो सकती है, Side effect देखने को मिल सकता है। इवन उसको ड्राउजीनेस महसूस हो सकता है और हेलुसिनेशन भी आप देखेंगे। तो ये कुछ इसके Side effects भी देखने को मिल सकते हैं।
आगे अगर हम जानें कि क्या इसके प्रिकॉशंस हो सकते हैं, तो बेसिकली प्रिकॉशंस में आपको ध्यान रखना है कि ये किसी भी प्रकार का मेडिकेशन बिना डॉक्टर के एडवाइस के ना करें। हमेशा हर एक मेडिकेशन डॉक्टर के एडवाइस में वो आपको सही डोसेज हमेशा देंगे। आगे अगर हम जानें कि Precautions में पेशेंट को सबसे पहले ये ध्यान रखना है कि अगर पेशेंट के अंदर हिस्ट्री रही हो किडनी डिसीज़ की या लीवर डिसीज़, पर्टिकुलरली आप देखेंगे लीवर सिरोसिस लाइक कंडीशन में या इवन एंजाइना लाइक कंडीशन में या हाई ब्लड प्रेशर की परेशानी रही हो पहले से, तो इसे अवॉइड करें। इवन अगर पेशेंट पहले से परेशान है मेंटल कंडीशन से, लाइक साइकोसिस और हेलुसिनेशन की दिक्कतें हो रही हैं, तो भी इसे अगर अवॉइड करें तो बहुत ही अच्छा होगा। तो ये कुछ बेसिक जानकारी थी Modafinil tablets के ऊपर। So hope you like the video. Thank you friends.